मौसम का बदलता मिजाज फसलों को दे रहा है नुकसान। जी हाँ, वेस्ट यूपी में 20 दिन बाद मौसम बदला हुआ नजर आया। मेरठ, बुलंदशहर, हापुड़, गौतम बुद्ध नगर, बागपत, गाजियाबाद, बिजनौर और आसपास के जिलों में 14 सितंबर से 17 सितंबर तक बारिश की संभावना जताई गई है। बारिश न होने से धान की फसल पर भी असर पड़ा है। धान की फसल में इस समय बाली निकल रही है। ऐसे में जहां सिंचाई के साधनों की कमी है, उन क्षेत्रों में सूखे जैसी स्थिति है। धान के अलावा गन्ने की फसल को भी नुकसान हो रहा है। सच है कि किसान की दिन रात मेहनत के बावजूद फसलें प्रकृति पर निर्भर रहती हैं और इस बार इंद्र देवता की नाराजगी दिखाई दी है और उसका असर फसलों पर आ रहा है। शासन के निर्देश पर प्रशासन ने टीमों का गठन कर करीब पांच दिन सूखे से प्रभावित फसलों का सर्वे किया। सर्वे में 600 हेक्टेयर क्षेत्रफल में सूखे का असर होना बताया जा रहा है। सर्वे के अनुसार तो बिजनौर जिला सूखे के असर से बाहर हो जाएगा, लेकिन जिले में कुल पौने तीन लाख हेक्टेयर फसली रकबा है, जिसमें गन्ना, धान, दलहन, तिलहन आदि फसलें खड़ी हैं। इस बार बरसात कम होने के कारण फसलों पर भी सूखे का असर दिखाई देने लगा है। किसानों का कहना है कि फसलें खराब हो रही हैं और उन्हें इनका मुआवजा चाहिए। शासन ने प्रशासन से फसलों पर सूखे के असर का सर्वे किया है। सर्वे में धान में 10 से 15 प्रतिशत तो गन्ने में 8 से 12 प्रतिशत सूखे का असर दिखाई दिया है। रकबे की बात करें तो मात्र 600 हेक्टेयर क्षेत्रफल में फसलों पर सूखे का असर होने का दावा सर्वे में किया गया है। मौसम विभाग के अनुसार महाराष्ट्र में भी मुंबई, ठाणे समेत कई इलाकों में अगले तीन चार दिनों तक मानसून सक्रिय रहने वाला है। खासकर कोंकण और मध्य महाराष्ट्र में इसका ज्यादा असर होने का अनुमान लगाया गया है। मूसलाधार बरसात कुछ इलाकों में किसानों की फसलों के लिए उपयोगी साबित हो रही है, तो कई इलाकों में जरूरत से ज्यादा बरसात से किसानों की फसलें सड़ रही हैं। Bureau report, market times TV.